हेलो गाइज मैं हूँ प्रियान का यादव रिजनिंग एंड कम्प्यूटर ऑनलाइन क्लासेज में आपका स्वागत है फ्रेंट्स बहुती बड़ी खुश्कपरी है आप लोगों के लिए रेलवे अलाहाबाद जोन के स्टुडेंट्स के लिए अभी अभी रिसेंट आज में ही एक नौटिस जारी किया है ठीक है एक्च्वल में दो नौटिस जारी किया है एक नौटिस तो है डॉक्यमेंट वेरिफिकेशन से रिलेटिड और जो दूसरा नौटिस है वह है आपका पैनल लिस्ट में जिन-जिन का रॉल नमबर पढ़ा है जिन जिन का नाम पढ़ा है तो उससे रिलेटेड ठीक है फ्रेंड्स तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो इसका फर्स्ट नॉटिस आया है ठीक है किससे रिलेटेड है कि जैसे हमारा एक्जाम होने के बाद डॉक्यमेंट वेरिफिकेशन और मेडिक आप तुझन और मेडिकरी के स्टूडेंस थे उनके लिए क्या कि जो ठीक्राप्राण्ड का एक मेडिककल के Лी उनको ढक्तल बुलाम यह नहीं गया टो एक नॉटिस से रिलेटीड के लिएitो, डाले गए है कि इन-इन स्टूडेंट का suited क्वल्टेड के गई है उस पा Лिट के उपर होगा ठीक है फ्रेंड्स और नेक्स्ट जो नौटिस है वो यही इसी के टेगरी से रिलेटेड है कि इसके अंदर किन-कन स्टुडेंड्स का सेलेक्शन हुआ है एक पैनल लिस्ट की जाली हो चुकी है ठीक है फ्रेंड्स तो हम फिर्स्ट नौटिस की बात करते हैं आज ही के डेट में देखें, नॉटिस है, दिया है, नॉटिस फर मेडिकल एक्जामिनेशन अफ का ओफ दे कैंडिडेट वो है, नॉट बेन इस्वोड मेडिकल मेमो दूरिंग डीवी, ठीक है, डीवी के दोरान इनको जो मेडिकल मेमो नहीं मिला था, उनसे रिलेटिड है, तो हम ओपन करके देखते हैं इसको, देखें, क्या दिया है, मेडिकल एक्जामिनेशन अफ दे कैंडिडेट वो हैव अटेंडिड डॉक्युमेंट वेरिफिकेशन फॉम 19 सेप्टमबर तो 23 सेप्टमबर, ठीक है, बट मेडिकल मेमो नोट इस्वोड तो देम, यह आपका म लेकिन मेडिकल मेमो नहीं हुआ था, तो उनसे रिलेटिड यह नोटिस है, ठीक है फ्रेंट्स, तो यहा है दे लिस्ट ओफ 283 कैंडिडेट्स प्रोविजनली शॉर्टलस्टेट फॉर डॉक्युमेंट वेरिफिकेशन वाज पॉब्लिस्ड ओन दे वेब साइट ओफ रेल केटेग्रिस वाज हैल्ड फ्रों 19 तो 21 एंड ओं 23 ठीक है इनका जो डीवी कंडेक्ट किया गया था यह इन डेट को किया गया था 19 को 21 को 23 को अब सेंटी कैंडिडेट एट इंस्टिट्यूट का नाम दिया है S.I.E.T. एजुकेशन ब्लोग जालवा प्रयागराज ठीक है जो अपसेंट रहे है उनका भी दिया है इसमें नेक्स दे आज आज देर आज देर सम्केंडेट्स वागर आटेंड देटेवी हावेवर थे न वन एंड इसूट ब्लोग अप्रिकेशन अज परिखेंट एफिकेशन एफिकेशन रिए एच्टेशन चास्ट ठीक है यह उनसे रिलेटीड भी है जिनका डीवी हुआ था और डीवी के अंदर उनकी कुछ न कुछ प्रॉब्लम रही थी ठीक है तो एफिडेट बेगरा सम्मिट करवाने के बाद उनका फाइनली उनको एक अपोर्चिनेटी मिली है किसकी मेडिकल एग्जामिनेशन के ठ है फ्रेंट खुट एक है नेक्स्ति यहा है नो सेपरेट इकोलैटर विल बेए इसूब एसूड ट कंडेटीडस को एफिडेगर नींच को एफिड उनका ट्रॉब्लम नेडवी है। इसुट नीच क्रॉजट करवार्चिनेशन इसुट एक ब्रफेंशन ओंधने लिवें ल एक्स्टरनल आपको एको लेटर इस नहीं किया जाएगा इस चीज के लिए डिवी के टाइम जो आपका इको लेटर था वही वहाँ पर लेकर जाना है ठीक है फ्रेंड्स और जो भी आपके डॉक्यमेंट्स नहीं डॉक्यमेंट्स की दोधो फोटो को पेज अपको लेकर जानी है और आपको एक SMS या इमेल ही भेजा जाएगा जो आपने रजिस्टर मोबाइल नंबर जो रजिस्टर किये थे और जो इमेल एड्रस रजिस्टर किया था उसके उपर ठीक है नेच्स्ट इसमें काफी बच्चों को प्रॉब्लम होती है कि जो तीन एक्जाम हुए थे उन तीनों एक्जाम के एक्जाम के एक्जाम लेटर मिल नहीं पाता है कोई दिककत नहीं है क्योंकि चेक नहीं होता है नेक्स्ट आपका केंडिट नीट टू अटेंड मेडिकल एक्जाम लेटी डूली पेइंग रुपे 24 जो आपका मेडिकल एक्जामिनेशन होगा वहां पर आपको 24 रुपे सब्मिट करवाने है दिककत नहीं है जब भी आप अपेडिकल के लिए जाए तो आप खुद को दो या तीन दिन के लिए प्रिपेर करके जाए कि हो सकता है इतना टाइम आपका लग सकता है नेक्स्ट आपके कैंड़ेट आपके कैंड़ेट आडवाइज आपको कोई भी बिलॉगिंग नहीं लेकर जाना कोई भी सामान आपको नहीं लेकर जाना है अपको लेकर जाना है अपको लेकर जाना है मेडिकल टेस्ट के लिए और एक ओरिजनल आपका वैलिड आईडे प्रोफ ठीक है नेक्स्ट दिया है फूर मेडिकल एक्जामिनेशन नोफिल विल बिल चार्ज़ डर्द होस्पिटल कोई भी आपको चार्ज नहीं होगा ओनली ट्विन्टी फॉर रुपिज आपको ओफिस के नाम पर आपको देने है ठीक है और कोई भी आपको एक्स करी नहीं करना है कैस नहीं लेकर जाना है किसी को भी कैस नहीं देना है next आपका candidates are advised that mayor calling them for issue of medical memo does not give they any right for medical examination they will only be issued medical memo if they comply all the requirement of CN notice सब्सक्राइब को जाना है इस होस्पिटल के अंदर जाना है ठीक है फ्रेंट्स रोल नंबर दिये गए है नीचे तो यह फ्रेंट्स रोल नंबर है इन इन बच्चों का डीवी होना है कब होना है सोरी मेडिकल होना है कब होना है ग्यारा ओक्टूबर को होना है नाइन थर्टी का टाइम दिया है तो आप एग्जेक्ट नाइन थर्टी पर ग्यारा ओक्टूबर को जो हॉस्पिटल में पहुच जाए ठीक है आपको क्या-क्या कंडेक्ट करना है क्या-क्या कैरी करना है वहा आपको कुछ भी नहीं लेकर जाना, ठीक है friends, next है आपका candidates are hereby advice that this will be the final chance for attending RRB ALD for medical examination and no further communication will be either undid in from the candidate or will be sent from the office and the candidature of the absentee candidates will be rejected without further notice. इसने बोला है कि another कोई भी chance नहीं दिया जाएगा यापका last chance रहेगा, तो friends, all the best to all the guys, जिन-जिन की roll number है, यहाँ अच्छे से आपको medical देना है, ठीक है friends, तो यह था आपका, जिन बच्चों का नहीं हुआ था, उनसे related, ठीक है friends, यदि आपको update रहना है, तो मेरी चैनल को like and subscribe जरूर किजिए, okay, thank you friends.